हर हर महादेव, राधे राधे एवरीवन। मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता ही है, सावन का महीना चल रहा है और कल 10 जुलाई को सावन का पहला सोमवार पड़ेगा। इस दौरान बहुत सारे लोग घर पर ही भोलेनाथ की पूजा करेंगे। जानिए घर पर शिव जी की पूजा की आसान विधि। अगर कोई भी व्यक्ति श्रद्धा से उनका ध्यान करता है तो भोलेनाथ बहुत ही ज़्यादा अपने भक्त से प्रसन्न होते हैं। फिर भी सावन में भगवान शिव की पूजा के कुछ आसान नियम हैं। अगर भक्त इन नियमों का ध्यान देकर पूजा पाठ करेंगे तो भोलेनाथ उनकी सारी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी करेंगे। तो आइए अब जानते हैं पूजा विधि। सबसे पहले भगवान भोलेनाथ जी के निकट आसन बिछाकर बैठें। भगवान भोलेनाथ जी से प्रार्थना करें कि जय भोलेनाथ, मैं आपका पूजन करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ। जो भी भूल चूक हो मुझसे उसे एक दास समझकर माफ़ कीजिएगा या दासी समझकर माफ़ कीजिएगा। फिर पंचोपचार पूजा करिए। उसके बाद शिवलिंग को जल स्नान कराएं। इसके बाद दूध स्नान कराएं, दही स्नान कराएं, फिर जल स्नान कराएं, शक्कर स्नान कराएं, मधु स्नान कराएं। घी स्नान कराने के बाद फिर से जल स्नान कराएं। इसके बाद पंचामृत स्नान कराएं, फिर जल स्नान कराएं। उसके बाद अब जल से आचमनी करें। वस्त्र, यज्ञोपवीत, जल, आचमनी, रोली, सिंदूर, हल्दी पाउडर, अबीर, गुलाल, अक्षत, पुष्प, पुष्पमाला, बेलपत्र, समीपत्र, धतूरा, मदार पुष्प अर्पित करें भोलेनाथ जी पर। उसके बाद धूप दीप जलाएं, नैवेद्यम अर्पित करें। नैवेद्यम अर्पित करने के बाद हाथों को जल से धो लीजिए। उसके बाद हाथ में पुष्प लेकर भगवान भोलेनाथ जी से प्रार्थना करें। आपकी जो भी मनोकामना, जो भी प्रार्थना हो, वो आप हाथ जोड़कर भोलेनाथ जी से कर सकते हैं। उसके बाद भस्म स्नान कराएं।
उसके बाद एक लोटे में जल लेकर ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए अभिषेक करें अथवा रुद्री पाठ करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी भगवान जी की सावन में घर पर बहुत ही सरल पूजा विधि भोलेनाथ जी की। सावन में आप घर पर ही बहुत ही सरल विधि से पूजा कर सकते हैं। इस वीडियो को मैं करती हूँ यहीं पर एंड। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा and also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। राधे राधे एवरीवन, हर हर महादेव।